अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बनाना चाहती हूँ, उन लोगों के लिए मैं बना रही हूँ जिन्होंने मुझसे पूछा कि आपने पीटीआई क्यों छोड़ी। मैं ये कहना चाहती हूँ कि पीटीआई में सारे लोग बुरे नहीं हैं और तमाम जो पार्लियामेंटेरियन हैं वो भी उनमें से चंद एक ऐसे ज़रूर हैं जो शायद कुछ बेहतर काम करते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को हकाइक बताना चाहती हूँ कि पीटीआई मैंने क्यों छोड़ी है। पीटीआई में वर्कर्स की कोई इज़्ज़त नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं है। पीटीआई का वर्कर उनके सामने ही कहा जाता है कि जी आपने जाना है, आप निकल जाओ। अगर आपने हमारी बात नहीं माननी है, हम जैसा कह रहे हैं वैसे अगर आपने नहीं करना तो आपकी कोई गुंजाइश नहीं है पीटीआई में। पीटीआई का एक मिजाज है, वो मिजाज मैं आपको बताती हूँ कि क्या है। उनका मिजाज ये है कि जिसको ओहदा मिल जाता है वो अपने इलाके का, अपने जो इख्तियारात हैं उनकी बिना पर वो एक डॉन बन जाता है और उसकी गर्दन में एक सरिया आ जाता है और वो वर्कर्स का बिल्कुल नहीं सुनता। ये जो वर्कर हैं बेचारे, शायद वो कोई शख्सी तौर पर या खान की मोहब्बत की वजह से या अपने उनको ये पता है कि हमारी इतनी वर्थ नहीं है, इतनी वर्किंग नहीं है, किसी और पॉलिटिकल पार्टी में हमारी कोई गुंजाइश बने, इसी इस बिना पर दो किस्म के वर्कर्स हैं जो कि पीटीआई में हैं। या तो वो उनको होगी कोई उनसियत और मोहब्बत होगी खान से, या तो वो लोग जिनको पता है कि उनकी किसी और पॉलिटिकल पार्टी में गुंजाइश नहीं बन सकती। इन दो के अलावा और कोई इस पार्टी में नहीं है। बाकी जो लोग बनते हुए आ रहे हैं, एक ग्रुप है मखसूस जो कि इजारादारी है जिसकी पीटीआई पर, ठीक है जी, जो करप्शन करते हैं लेकिन उनको कोई कुछ नहीं कह सकता, खान साहब उनसे कुछ पूछ नहीं सकता। और इसके अलावा खान साहब की कोई तवज्जो नहीं है। जो शख्स इतना बड़ा लीडर बनता है और वो कहता है कि मैं पाकिस्तान की अवाम का खैर ख्वाह हूँ, सबसे पहले मुझे ये बताएं खान साहब, आप अपने पीटीआई के वर्कर्स के कितने खैर ख्वाह हैं? आपको पता है कि आपके वर्कर्स कहाँ हैं? जो पुराने पुराने हैं, मैं साथ रही हूँ, मैंने उनका रोना देखा है, मैंने उनकी परेशानियां देखी हैं और मैं हैरान हूँ किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में इतना इतनी तजलील किसी वर्कर की नहीं होती जितनी पीटीआई में होती है। अगर कोई वर्कर इवन के अहदेदार भी किसी परेशानी में है, पीटीआई उसके साथ खड़ी नहीं होती। वैसे आप चैंपियन बन जाते हैं, आप सिंध पहुंच जाते हैं, आप गली कोच, कोचों में पहुंच जाते हैं वहां की कि हम आए ये देखें जी इनके साथ नाइंसाफी हो रही है, इनके साथ नाइंसाफी हो रही है। जो आपकी नाक के नीचे आपके वर्कर के साथ होता है, जब आपका वर्कर रो रहा होता है तब तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। बताएं आपने क्या किया? मलीर कोट में इतना बड़ा वाकया हुआ, सानिया हुआ, आप छोड़ दे किसके साथ हुआ, आपने वहां क्या किया? कुछ भी नहीं किया आपने, सिर्फ बातें। ये बातों से काम नहीं चलता। और मैं अवाम से आई हुई हूं, मैं अवामी लीडर हूं, मैं शख्सियत परस्ती पे बिलीव नहीं करती, ठीक है ना। मैं नस्लन सियासतदान हूं कि मेरा अब्बा था, दादा था, तो मुझे भी अब करना ये जाना है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अवाम से आई हुई हूं और अवाम की सोच के साथ चलती हूँ। जिस तरह अवाम उस लीडर को दोबारा वोट नहीं देती जो कि उसका काम नहीं करता, वफादारी से नहीं चलता, जो कि उसके भले का काम नहीं करता, अवाम के भले का काम नहीं करता, उसके इलाके का काम नहीं करता, कभी भी अवाम उसको वोट नहीं देती। इसी तरह मैं जब मैंने भी इनके वादे सुने थे, झूठ पर मबनी इनकी बातें सुनी थी खान साहब की, तो जिस तरह आवाम इनको लेके आई, इस तरह हमने भी सोचा कि ठीक है जी, प्लेटफॉर्म हम यहाँ पर आके आवाम की खिदमत करेंगे, इस प्लेटफॉर्म से लोगों के काम आएंगे। लेकिन ये तो बिल्कुल उलट है, यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। और कोई भी आप देखें, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं जो वफाक में आती हैं या जो जीत के आती हैं या जिनकी हुकूमत होती है, हमेशा उसमें वोटर्स की और सपोर्टर की तादाद बढ़ती है। पीटीआई वो वाहिद जमात है जो कि वफाक में होने के बावजूद इलेक्शन में सातवें नंबर पे आ रही है, हर बाई इलेक्शन में वो हार रही है। क्यों? वोटर इनके साथ नहीं है। जलसा गाह में तो हर बंदा आ जाता तमाशा देखने के लिए, शायद चंद लोग आ भी जाते हैं, लेकिन अब सिंध में आप हालत देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो खाली कुर्सियों से और बिला वजह नीचे जो खाली रोड है उस पर हाथ हिला रहे हैं, ये तो इनकी हालत हो गई है। ये सिर्फ बेवकूफ़ बनाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पीटीआई अब दोबारा ना आ सकती है, ना अवाम इसको लेके आएगी। और Karachi Karachi तो सौ फीसद इसको रिजेक्ट कर चुका है। जिस तरह मैंने सैलाब देखा है बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ अवाम का, पंजाबी, पठान, सिंधी, उर्दू स्पीकिंग, हजारेवाल, सब इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी ही Karachi में आएगी और आना भी पीपल्स पार्टी को चाहिए, क्योंकि सिंध और Karachi में जब एक हुकूमत होगी तो Karachi का भला होगा। आवाम को ये बात समझनी चाहिए और मैं समझती हूँ कि आवाम ये बात समझ चुकी है। इंशाअल्लाह पीपी ही आएगी और पीपी ही जीतेगी इंशाअल्लाह अजीज। आप सबका साथ पीपी के साथ होना चाहिए, क्योंकि पीपी ही आपको आपके हकूक दिलवा सकती है इंशा।